दोस्तों नमस्कार, Novel videos में आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों फिर आपके साथ उपस्थित हूँ Fit India quiz के नए प्रश्नों के साथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। इनमें से किस भारतीय खिलाड़ी ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता था? तो ये ऑप्शंस दिए गए, इनमें से आपको बताना है कि किसने कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2018 में हुए थे उसमें भाला फेंक जो प्रतियोगिता थी उसमें स्वर्ण पदक हासिल किया था। तो पहले नंबर पे हैं आलोक कुमार, दूसरे नंबर पर हैं नीरज चोपड़ा, देवेंद्र सिंह या इनमें से कोई नहीं। तो आपको आंसर यहाँ पे बताना है कि इनमें से कौन सा आंसर आपका सही है। चलिए मैं आंसर को आपको बता देता हूँ कि इसका आंसर जो है वो है नीरज चोपड़ा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा आपका? नीरज चोपड़ा। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है, ये आपको बताना है। ठीक है, हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? पहला ऑप्शन हमारा है चार मीटर, दूसरा ऑप्शन है हमारा तीन दशमलव सात पाँच मीटर और अगला ऑप्शन हमारा है तीन दशमलव छः छः मीटर और उसका अगला आंसर है हमारा दो दशमलव छः छः मीटर। तो चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन से आपको बताना है। तो इसका जो आंसर रहने वाला है वो आंसर रहेगा आपका तीन दशमलव सात पाँच मीटर। फिलहाल मैं आंसर को एक बार फिर देख लेता हूँ चारों ऑप्शन को। आ, तो इसका आंसर जो रहेगा वो आपका रहेगा तीन दशमलव छः छः, यानी कि तीन दशमलव छाछठ मीटर जो है वो इसकी चौड़ाई होती है गोल पोस्ट की हॉकी के खेल में। ठीक है, तो इसको हम टिक कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में मनिका बत्रा ने किस खेल प्रकार में स्वर्ण हासिल किया था? ठीक है, तो 2018 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उनमें मनिका बत्रा जो खिलाड़ी थी उन्होंने किस प्रकार के खेल में स्वर्ण हासिल किया था वो आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन हमारा है भाला फेंक, दूसरा ऑप्शन है गोल्फ, तीसरा ऑप्शन है टेबल टेनिस और अगला ऑप्शन है हमारा बैडमिंटन। तो इनमें से आपको बताना है कि किसमें इन्होंने स्वर्ण हासिल किया था। तो इसका जो आंसर रहेगा वो आंसर आपका रहेगा टेबल टेनिस। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? टेबल टेनिस। इसको हम टिक कर देते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किस खेल में इनमें से किस खेल से एजरा कप संबंधित है, यानी एजरा कप किस खेल में दिया जाता है उसको आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है क्रिकेट, दूसरा ऑप्शन है पोलो, तीसरा ऑप्शन है वॉलीबॉल और चौथा ऑप्शन हमारा है हॉकी। ठीक है, तो एजरा कप जो संबंधित है वो आपका पोलो खेल से संबंधित है। ठीक है, तो यहाँ पर हम पोलो ऑप्शन को टिक कर देते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, राष्ट्रमंडल खेल कितने वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं? राष्ट्रमंडल खेल कितने वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन हमारा है चार साल या तीन साल या दो साल और या पाँच साल। तो यहाँ पर कौन सा आंसर रहने वाला है, इस आंसर को देखने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और क्योंकि आपने अभी तक हमारे सभी वीडियो नहीं देखे होंगे जो हमने Fit India Quiz को लेकर के अपलोड किए हुए हैं, तो हमारी प्लेलिस्ट में जा कर के वो सभी वीडियो आप वॉच कर सकते हैं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले जो वीडियोस हैं वो आपको आ, समय पर मिलते रहेंगे और आप घर बैठकर अपनी तैयारी करते रहेंगे। चलिए फिलहाल हम इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर हमारा जो है वो चार साल रहेगा, यानी राष्ट्रमंडल खेल जो हैं वो चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, दिए गए खेलों में किस खेल के मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है? दिए गए खेल में किस खेल का मैदान जो है सबसे बड़ा होता है वो आपको बताना है यहाँ पर। तो जो पोलो खेल होता है उसका मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है, इसलिए यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है आपका वो सही जाएगा, यानी कि पोलो खेल का मैदान जो है सबसे बड़ा होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, क्रिकेट के मैदान में पॉपिंग क्रीज की माप कितनी होती है? जो क्रिकेट का मैदान होता है उसमें पॉपिंग क्रीज की माप कितनी होती है वो आपको बताना है। तो उसका आंसर जो रहेगा वो आपका रहेगा तीन फुट, दो फुट या चार फुट या छः फुट। यहाँ पर आपके चार ऑप्शन हैं, चार ऑप्शन से आपको बताना है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा चार फुट। कौन सा ऑप्शन है? चार फुट वाला आपका आंसर सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, खिलाड़ी धनराज पिल्लै किस खेल से संबंधित है ये आपको बताना है। खिलाड़ी का नाम है धनराज पिल्लै, किस खेल से संबंधित है ये आपको बताना है। यहाँ पर पहला ऑप्शन हमारा दिया गया है हॉकी, दूसरा ऑप्शन है फुटबॉल, तीसरा ऑप्शन है क्रिकेट और चौथा ऑप्शन है मुक्केबाजी। तो यहाँ पर किस खेल से संबंधित है वो आपको बताना है। तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका पहला ऑप्शन हॉकी, यानी हॉकी से संबंधित कौन है? धनराज पिल्लै हॉकी खेल से संबंधित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन से खेल में विषप शब्द का प्रयोग होता है? जो विषप शब्द है तो उस शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है वो आपको बताना है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर है शतरंज, और दूसरा ऑप्शन है कैरम के खेल में, तीसरा ऑप्शन है गोल्फ में, और चौथा ऑप्शन है हमारा टेबल टेनिस में। ठीक है, तो विषप शब्द जो होता है वो हमारा शतरंज के खेल में प्रयुक्त किया जाता है। किस खेल में? शतरंज के खेल में। तो इसका आंसर जो रहेगा वो हमारा शतरंज का ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? जो किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उत्कृष्टता के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो है वो हमारा है विज्ञान के लिए दिए जाते हैं, या साहित्य के लिए दिया जाता है, या खेल के लिए दिया जाता है, या वीरता के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि अर्जुन जो पुरस्कार होते हैं वो खेल जगत के लिए दिए जाते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा खेल जगत का ऑप्शन है ये आपका सही आंसर है। ठीक है, तो इसको हम टिक कर देते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किस खेल को ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं किया गया है, ये आपको बताना है। इनमें से किस खेल को ओलंपिक खेल में शामिल नहीं किया गया है वो आपको बताना है। पहला ऑप्शन हमारा है भाला फेंक, दूसरा ऑप्शन है कुश्ती लड़ना, तीसरा ऑप्शन है क्रिकेट, और चौथा ऑप्शन है मुक्केबाजी। तो यहाँ पर जो ओलंपिक खेल में शामिल नहीं किया गया है वो है हमारा क्रिकेट। ठीक है, क्रिकेट को ओलंपिक खेल में शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कौन सा खेल रौला गैरो से संबंधित है? जी हाँ, नाम थोड़ा सा अजीब है तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। कौन सा खेल रौला गैरो से संबंधित नहीं है, सॉरी संबंधित है वो आपको बताना है। देखिए संबंधित नहीं है और संबंधित है थोड़ा सा एक ही जैसे क्वेश्चंस में आपको लगेगा, लेकिन ये ध्यान से आपको क्वेश्चन को एक से दो बार पढ़ लेना है तो आपका आंसर जो है गलत नहीं होगा, क्योंकि संबंधित है और संबंधित नहीं में थोड़ा सा डिफरेंस है, जिससे कि हम जल्दबाजी में अगर नहीं पूछ रहा है तो है वाला हम टिक कर देते हैं, या नहीं पूछ रहा है तो है वाला टिक कर देंगे। तो इस बेस से हमारे आंसर्स गलत होने की संभावना ज़्यादा रहती है अगर हम जल्दबाजी में क्वेश्चन को करते हैं। तो मेरा कहना यही है कि आप क्वेश्चन को एक से दो बार जरूर रिपीट कर लें, जिससे कि आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाए, उसके बाद आप आंसर देंगे तो आपका आंसर उम्मीद है कि सही होगा। चलिए इसका आंसर हम देख लेते हैं। तो ऑप्शन देख लेते हैं, बैडमिंटन है, टेबल टेनिस है, लॉन टेनिस है, फुटबॉल है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन से आपको सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर जो हमारा है वो है लॉन टेनिस। कौन सा है? लॉन टेनिस रहेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कौन सा खिलाड़ी हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है? कौन सा खिलाड़ी हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है, ये आपको बताना है। तो ए ऑप्शन हमारा रहेगा ऊधम सिंह, दूसरा ऑप्शन है मेजर ध्यानचंद, तीसरा ऑप्शन है सरदारा सिंह और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो हमारे हॉकी के जादूगर हैं उनको हम किस नाम से जानते हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर रहने वाला है वो आंसर आपका रहने वाला है मेजर ध्यानचंद। तो मेजर ध्यानचंद को हम हॉकी का जादूगर कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी किसने की थी? उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी किसने की थी? यानी उस समय जो विश्व कप खेला गया था उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, उसके कप्तान कौन थे ये आपको बताना है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन हमारा है वो है कपिल देव, दूसरा ऑप्शन है रवि शास्त्री, तीसरा ऑप्शन है सुनील गावस्कर और चौथा ऑप्शन है संदीप पाटिल। ठीक है, तो ये आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन से आपको चूज करना है कौन सा आंसर आपका सही है। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर जो आपका उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी की थी वो कपिल देव जी ने की थी और वो उस समय कपिल जो है कप्तानी कर रहे थे और विश्व कप भी जीते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन सा खेल संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से कौन सा खेल संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है वो आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन हमारा है गोल्फ, दूसरा ऑप्शन है लाल टेनिस और तीसरा ऑप्शन है बेसबॉल और चौथा ऑप्शन है फुटबॉल। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा आंसर रहने वाला है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए बेसबॉल जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, तो इसलिए हम बेसबॉल को यहाँ पर टिक करेंगे। तो बेसबॉल आपका आंसर जो है वो सही है। ठीक है, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल के रूप में जाना जाता है बेसबॉल। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी का जन्म स्थान वेस्ट इंडीज है? जी हाँ, बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनमें से किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी का जन्म स्थान वेस्ट इंडीज है, यानी उसका जन्म वेस्ट इंडीज में हुआ था लेकिन भारतीय खिलाड़ी के रूप में उनको हम जानते हैं, वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए जो आंसर है वो आपको चूज करना है। पहला ऑप्शन हमारा है वरुण एरोन, दूसरा ऑप्शन है पीयूष चावला, तीसरा ऑप्शन है, अ, वीरेंद्र सहवाग और चौथा ऑप्शन है, अ, रॉबिन सिंह। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो है हमारा रॉबिन सिंह। रॉबिन सिंह जो हैं, अ, हमारे भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी हैं, बट इनका जो जन्म स्थान है वो वेस्ट इंडीज है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? रॉबिन सिंह। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाले टेस्ट मैचों की सीरीज को किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेले जाने वाले टेस्ट मैचों की सीरीज को किस नाम से जाना जाता है वो आपको बताना है। तो एशेज, दूसरा ऑप्शन हमारा है फ्रेड्स ट्रॉफी, तीसरा ऑप्शन है टेस्ट सीरीज इंग्लैंड और चौथा ऑप्शन है फ्रीडम ट्रॉफी। तो यहाँ पर जो इसका आंसर रहने वाला है वो रहेगा हमारा एशेज। ठीक है, एशेज जो है वो टेस्ट मैचों की सीरीज को हम इस नाम से जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाली टेस्ट मैचों को। ठीक है, तो एशेज हमारा ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस शहर में Netaji Subhash Chandra Bose national institute of sports स्थित है? आ, शहर का नाम बताना है जहां पर Netaji Subhash Chandra Bose national institute of sport स्थित है। ए ऑप्शन है पटियाला, दूसरा है ऑप्शन कोलकाता, अगला ऑप्शन है हमारा बेंगलोर और अगला ऑप्शन है चंडीगढ़। यानी चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन से आपको सही आंसर बताना है। तो सही आंसर जो हमारा है वो है पटियाला। ठीक है, पटियाला शहर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस का नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन सा खेल रंगा स्वामी कप के साथ जुड़ा हुआ है? यानी रंगा स्वामी कप जो है वो किस खेल में दिया जाता है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ए ऑप्शन हमारा पहला जो ऑप्शन है वो है हॉकी, दूसरा ऑप्शन है कबड्डी, तीसरा ऑप्शन है लॉन टेनिस और चौथा ऑप्शन है बास्केटबॉल। तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो आपका रहेगा हॉकी। ठीक है, तो हॉकी जो है वो हमारा रंगा स्वामी कप के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किसने 2018 में, ठीक है, आई ए एफ अंडर 20 विश्व एथलेटिक्स 400 मीटर दौड़ में गोल्ड जीता था, वो आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है हमारा पीटी उषा, दूसरा ऑप्शन है हिमा दास, तीसरा ऑप्शन है अश्विनी पी और चौथा ऑप्शन है इनमें से किसी ने नहीं जीता था। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो आपका रहेगा हिमा दास। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर आपका है वो हिमा दास के लिए है। इनमें से किसने 2018 में आई ए एफ अंडर 20 विश्व एथलेटिक्स 400 मीटर दौड़ में गोल्ड जीता था। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के 20 क्वेश्चन। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।